हेलो एवरीवन, ये वायरस का आज नेक्स्ट वीडियो है। This video is very important. इसमें वायरस कैसे इन्फेक्ट करता है, वायरस का ट्रांसमिशन अर्थात वायरस का जो संचरण है वो कैसे एक होस्ट से दूसरी होस्ट सेल में होता है, तो उसके संबंध में कई विधियाँ हैं। तो जो इम्पोर्टेंट हैं, जो मोड ऑफ ट्रांसमिशंस हैं, उनको मैं यहाँ पर मैंने इस जो आपका स्लाइड है उसमें मैंने यहाँ पर ड्रा किया है। तो इसको हम लोग देखते हैं कि किस तरीके से वायरस का ट्रांसमिशन होता है। जनरली जो अभी कोरोना का वायरस का टाइम चल ही रहा है, खूब बताया भी जा रहा है कि आप जो ह्यूमन से ह्यूमन ट्रांसमिशन हो रहा है उसका वायरस का, तो आप थोड़ा सा दूर रहिए। तो कई तरीके के प्रिकॉशंस बताए जाते हैं। तो ऐसे वायरस कैसे एक होस्ट सेल से दूसरे होस्ट सेल में ट्रांसफ़र होता है, कैसे वायरस नए होस्ट को इन्फेक्ट करता है, तो उसी के बारे में ये आप आज का वीडियो है। तो इसको स्टार्ट करते हैं। वायरस एक होस्ट सेल से दूसरी होस्ट सेल निम्नलिखित विधियों द्वारा ट्रांसमिट होता है। ठीक, इसमें जो पहला है, the first one is transmission through soil, मतलब मिट्टी के द्वारा संचरण। इस प्रकार के ट्रांसमिशन में फसल की कटाई के बाद में वायरस जो कि पौधों में उपस्थित होते हैं वह मिट्टी में पहुंच जाते हैं। इसके बाद में कोई नई फसल जब उगाई जाती है तो वायरस पुनः पहुंचकर उन्हें संक्रमित कर देते हैं, जैसे पोटैटो मोज़ेक वायरस, एग्जाम्पल भी दिया है। देखिए सिंपल है, जब कोई वायरस किसी प्लांट को इन्फेक्ट करेगा, किसी भी फसल को इन्फेक्ट करेगा वायरस, तो उसके बाद में जब उस फसल की कटाई हो जाती है तो वायरस सिंपली कहाँ पर पहुँच जाएगा, सॉइल में। और जब कोई नई फसल वहाँ पर लगाई जाती है तो उस नई फसल में वो वायरस पुनः ट्रांसमिट हो जाएगा सॉइल के द्वारा, तो वो प्लांट फिर इन्फेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार मिट्टी के द्वारा जो वायरस का ट्रांसमिशन है नए होस्ट सेल में अर्थात नए प्लांट में, वो कंटिन्यू चलता रहता है। तो इस प्रकार ये ट्रांसमिशन आपका सॉइल के द्वारा हो गया। अगला आपका जो ट्रांसमिशन है वो है सीड के द्वारा, ट्रांसमिशन थ्रू सीड। देखिए इसमें क्या है कि जो नेक्स्ट ट्रांसमिशन थ्रू सीड यानी बीज के द्वारा ट्रांसमिशन, इस प्रकार के ट्रांसमिशन में वायरस पौधों के बीज पर चिपक जाते हैं तथा बीज के अंकुरण अर्थात जर्मिनेशन के समय बीजों में प्रवेश कर जाते हैं तथा उन्हें संक्रमित कर देते हैं। Example tobacco ring spot virus. ये जो वायरस होता है ये क्या होता है, जैसे कोई सीड है, ये इस सीड में चारों तरफ ये वायरस चिपक जाएंगे और उसके बाद क्या होता है, जब ये सीड जर्मिनेट करता है तो ये वायरस, अगर यहाँ पर कोई वायरस है तो सीड के अंदर एंट्री करके क्या करेगा, उसे इन्फेक्ट कर देता है। तो ये जो वायरस है that is called tobacco ring spot virus. इस प्रकार बीज के द्वारा वायरस में ट्रांसमिशन होता है। Next number three, transmission by pollen grain अर्थात परागकणों द्वारा संचरण ट्रांसमिशन। जब किसी स्वस्थ पौधे के फ्लावर को संक्रमित पौधे के फ्लावर में स्थित पॉलन ग्रेन अर्थात परागकण से फर्टिलाइज्ड कराया जाता है तो नई फसल भी संक्रमित हो जाती है, जैसे बीन मोज़ेक वायरस। इसको आप ऐसे समझिए, मान लीजिए एक कोई फ्लावर है, उसमें मेल और फीमेल पार्ट होते हैं, तो इसमें जो pollen grain is the male part, वो पॉलन ग्रेन अगर संक्रमित है और वो दूसरी फ्लावर के फीमेल पार्ट पर जब ट्रांसमिट होगा तो ये संक्रमित पॉलन ग्रेन जब इस पर जाएगा तो इस स्वस्थ फ्लावर को भी क्या कर देगा, इन्फेक्टेड कर देगा। तो इस प्रकार पॉलन ग्रेन के द्वारा भी ट्रांसमिशन होता है। तो ये आपका थर्ड भी कंप्लीट हो गया। इसके बाद fourth, transmission by vector. Vector के द्वारा संचरण। वायरस के वायरस विभिन्न वेक्टर के द्वारा भी एक पौधे से दूसरे प्लांट में क्या होता है, ट्रांसमिट होता है। ठीक, तो ये कौन-कौन से वेक्टर हैं उनके मैंने कुछ एग्जाम्पल ले रखे हैं। वेक्टर का मतलब होता है कि वो माध्यम जिनके द्वारा वायरस एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रहा है। इसको आप ऐसे भी समझ सकते हैं जैसे आप बस में बैठ के कहीं एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं तो बस आपके लिए क्या है, वेक्टर है। और आप सपोज that जैसे वायरस हो गए तो आप जहाँ उतरेंगे वहाँ इन्फेक्ट करेंगे। तो इसी प्रकार ये विभिन्न प्रकार के वेक्टर्स हैं। वेक्टर आपके इंसेक्ट भी हो सकते हैं, वेक्टर, ठीक। तो ये क्या करते हैं, वेक्टर पर वायरस आएंगे और एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचेंगे। तो इसी में जो पहला एग्जाम्पल है आपका वो ग्रास हॉपर के द्वारा, इस स्लाइड में आपको दिख रहा होगा। तो इसमें क्या टोबैको मोज़ेक वायरस का ट्रांसमिशन एक प्रकार की ग्रास हॉपर की स्पीसीज मेलेनोप्लस डिफरेंशियलिस के द्वारा होता है। मतलब ग्रास हॉपर के द्वारा इस प्रकार के वायरस का ट्रांसमिशन होता है। और अगला है माइट्स के द्वारा, that is called fig mosaic का वायरस। फिग मोज़ेक एक वायरस है जिसका ट्रांसमिशन माइट्स के द्वारा होता है। मतलब माइट्स के ऊपर ये वायरस रहता है जो कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाता है। तो ये आपका शॉर्ट नोट्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है वायरस के ट्रांसमिशन में। मैंने जो इतने इंपॉर्टेंट थे उस उनको यहाँ पर मैंने इस स्लाइड में कवर किया है वीडियो में। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और वायरस का एक लास्ट पार्ट बचा है, difference between virus, viroids and prions. तो उसी ये इस उस जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें प्रियॉन्स के बारे में पूरा लेक्चर होगा, उसके बाद में वायरॉइड्स क्या है, देन डिफरेंसेस होंगे। तो लास्ट जो वीडियो वायरस का होगा दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, तो उससे ज़रूर आप देखिएगा। बाकी मेरे जितने भी वायरस के वीडियो हैं वो आपको मेरी प्लेलिस्ट में यहाँ पर मिलेंगे। तो आई होप कि this video is very beneficial for you. Thank you and please share my channel and video.